क्या आपको भी लगता है कि computer format करना एक बहुत ही बड़ा काम है क्या आपको भी लगता है कि computer एक professional format कर सकता है तो आपका सुचना बिलकुल गलत है तर आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से घर पही आप अपने PC को laptop को format कर सकते हो लेकिन उसके लिए कैसे लाएं तर इंड में दो वीडियो देख लेना जिसमें मैंने बताया कि आप किस तरीके से bootable pen drive बना सकते हो घर पर ही तो bootable pen drive बनाने के बाद आपको simply इस वीडियो को देखके अपने computer को format मार लेना है तो चलिए desktop पे हम चलते हैं और दिखाते हैं किस तरीके से successfully computer को format मा मैं बतायी थी देखिए ये डिवीडी है मैं अपने डिवीडी राइटर में अभी थोड़ दिर में लगा लूगा तो ये डिवीडी राइटर आप दो इन में दो वीडियो मिलेंगे उनको देखके बना सकते हो bootable और ने तो आप दुकान पे कहीं पे computer के दुकान पे आप सब्सक्राइब को किसी बीडिवीडी बना के वो दे लेगा जाहा है वो वीडिवीडी राइटर में अपने लगा लेंगे डिवीडी राइटर में हमने जो डिवीडी अपना वो लगा लिया है तो अब अपने system को simply restart कर देना है आपको जैसे computer restart होके open होने लगे तो आपको से कीवोड से इंटर की को प्रेस करना है वो भी कंटिनीवर्स ली क्योंको दोस्तों जैसे ही वो CD डिवीडी जो है हमारा रन करेगा तो इंटर की से ही वो डिरेक्ली रन कर जाएगा तो वो बूटेबल डिवीडी है तो इसके लिए हमें जैसे ही restart होके computer open अब देखिए हमे इंटर की को परेस करना है लगाता है तो दोसतों इंटर कंटिनीवर्स प्रेस करते ही मैं जो डिवीडी था उसे मैंने बूट करा लिया है अब थोड़ी लोडिग लेगा तो इस टाइम जो आप इंटर मॉटे लोडिंग होने की थोड़ी दीरबाद ही आपको ऐसा इंटर पर क्लिक कर देना है जैसे आपने इंस्टाल नाव पर क्लिक कर देना है तो यहां पर आपको दो आप्शन मिलेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा यहां पर दो आपको इसमें से कस्टम इंस्टाल वाले पर क्लिक करना है तो कस्टम इस्टाल पर क्लिक करते ही दोस्तों यह सबसे मेंपॉंइंट फॉर्मेटिंग पीसी का यहीं पर थोड़ी सी ध्यान देना होगा पर पार्टिश डिलिट करना एक तरीके से तो यह उस चीज को आप चूज कर लोगे तो यहां पर देख सकते हूं 97.3 GB का मेरा Local Dixi है इस Partition को में डिलिट माना है तो simply यह नीचे आपको एक Option मिलेगा ड्राइब ऑप्शन तो इस पर आपको क्लिक कर देना है जैसे आप ड्राइब ऑप्शन में क्लिक करते हो कुछ इस तरीके का आपको ऑप्शन डेर सारे मिल जाएंगे तो आपको अपने पहले सबसे पहले चूज कर लेना है और नीचे आपको आना है और एक Option मिलेगा न्यू का तो इस पर आपको क्लिक करते ही आपको एपलाई करना है और ओके कर देना है अब जैसे आप 97 जो आपका लोकल डिक्स है उसको न्यू करोगे तो आपको ऊपर Option देखने को मिल जाएगा एक ड्राइब 350 MB का अलग से बन च जाएगी यहीं पर आपको next option मिलेगा बस इतनी चीज़े करने के बाद आपको next कर देना है इतनी चीज़े आपको basically ध्यान रखनी है जो main चीज़े है वहीं वहीं पर दोस्तों बहुत लोग गड़वड कर देते हैं जिसके बाद उनका EF और भी सारे drive डिलीट हो जाते है त तो बस इतनी सारे चीज़े करने के बाद आपको छोड़ देना आपने PC 15 मिनट से आदे गंटे तक समय लगे गया और 100% जो है आपका PC format हो जाने वाला है दोस्तों 100% complete होने के बाद कई बार रिस्टार्ट होने के बाद आपको PC कुछ इस तरीके के डिस्पले के साथ आ जान वाले option पे click कर देना है तो आप जैसे next पे click करोगे कुछ और भी चीज़े पूछी जाएंगी जो कि आपको बता देता हूं और PC open होने तक मैं क्या क्या चीज़े करनी है वो सारी चीज़े में बहुत ही अच्छे तरीके से बता दूंगा तो यहां पर आपको एक option आ जागा मैं password रखता हूं अपने PC में तो वो चलो मैं भी अपना password दे सकता हूं आप अपने यहीं से password डाल सकते हो फिनिस पर क्लिक करोगे कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिल जाएगा तर देखे अब जो मारा PC है वो थोड़ी दिर में open होने वाला है वीडियो में अगर अब तक कोई doubt है तो फिर से आप एक बार पीछे करके खूब अच्छे तरीके से वीडियो को देख लीजेगा बार बार वीडियो को देखेगा अगर नहीं समझ में आता है तो कई बार देख लीजेगा क्यों कि पार्टीशन में फॉर्मेटिंग में गडबड हो सकता है अब आप देख तो PC जो फॉर्मेटिंग के बाद open हो रहा है कितने अच्छे तरीके से open हो रहा है यह PC हमारा अब कुछ इस तरीकार ईंटर पाइकन पर क्लिक करना है जोकि उपर से यहां पर तो 25 पर मिल जाए आपको इस तरीक लिएंग रखनी है जैसे कि कंप्यूटर हो घूसर फाइल हो गया यहां पे नेटवर्क का साइन तुन में रखता हूं पैनल भी नहीं रहता हूं ठीक हड् बाद apply और okay कर देना है जैसे आप apply okay करोगे आप desktop पे देख सकते हो माई computer recycle बिन आ चुका है अब आप देख सकते हो local xd और e की मेरी जो drive वो format नहीं हुई है only c की drive format हुई है तो इसी तरीके से आप भी अपने PC को बहुत ही successfully format कर सकते हो तो एर आसा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए नहीं समझ में आया हो तो एक बार फिर से देख लो यार कॉमेंट करके अपने सुझाओ जरूर दीजिए चैनल पर नहीं हो तो सब्क्राइब करके प्रेस कर लिजे ब बात्राओ